स्टूडेंट, हमने फर्स्ट यूनिट का ए पार्ट कंप्लीट कर लिया है। आज हम शुरू कर रहे हैं जो अपना सेकंड पार्ट है वो। उसका नाम क्या है आपका? उसका नाम है electric field. ठीक है, तो सबसे पहले आप ये देखो कि electric field क्या होती है आपकी। ठीक है, electric field क्या होती है कि every charge creates an electric field in the space around itself. ठीक है, जो हर एक जो आपका चार्ज होता है वो क्या क्रिएट करता है, electric field करता है अपने चारों तरफ, in the space around itself. Every charge creates an electric field in the space around itself. जो electric field होता है उसको आप किससे डिनोट करते हो? ई के ऊपर जो वेक्टर होता है उससे आप क्या करते हो, इसको डिनोट। जो आपका electric field होता है वो क्या होता है, आपकी वेक्टर क्वांटिटी होती है, इसलिए आप ई के ऊपर क्या यूज करते हो, वेक्टर। वेक्टर क्वांटिटी क्या होती है आपकी? वेक्टर क्वांटिटी वो क्वांटिटी होती है जिसका बोथ मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन दोनों, वो क्या होती है आपकी वेक्टर क्वांटिटी। ठीक है, electric field पता चला, every charge creates an electric field in the space around itself. हर एक चार्ज अपने चारों तरफ क्या करता है, फील्ड जनरेट करता है, चाहे वो आपका प्लस क्यू चार्ज हो या फिर आपका क्या हो, माइनस क्यू चार्ज हो, वो क्या करता है, अपने चारों तरफ electric field जनरेट करता है। अब देखो इसमें जो आप क्यू नोट यूज करते हो electric field में, वो क्या होता है आपका, वो होता है आपका टेस्ट चार्ज। ये टेस्ट चार्ज है ना, बहुत ज़्यादा स्मॉल चार्ज होता है, वेरी वेरी स्मॉल चार्ज। ये चार्ज अपने चारों तरफ electric field जनरेट नहीं कर सकता। क्यों नहीं कर सकता? क्योंकि जो ये क्यू नोट की वैल्यू होती है वो क्या होती है, बहुत ज़्यादा छोटी होती है। और ये प्लस क्यू और माइनस क्यू चार्ज है, ये क्या करता है, अपने चारों तरफ फील्ड जनरेट करता है। अब देखो आपको ये निकालना है कि प्लस क्यू चार्ज की आपको क्या निकालनी है, electric field निकालनी है। ठीक है, आपको ये पता है कि हर एक चार्ज अपने चारों तरफ क्या करता है, फील्ड जनरेट करता है। ठीक है, फील्ड जनरेट कर लिया। अब आपको इसकी डायरेक्शन निकालनी है प्लस चार्ज की। आप कैसे निकालोगे इसकी डायरेक्शन? आपको जहाँ पे भी डायरेक्शन निकालनी हो वहाँ पे आप क्या रख दोगे, क्यू नोट चार्ज को रख दोगे। जो क्यू नोट चार्ज होता है वो क्या होता है आपका, ऑलवेज पॉजिटिव होता है। ये बात आपको याद रखनी पड़ेगी। ठीक है, और क्यू नोट क्या है, बहुत ज़्यादा छोटा चार्ज है, ये क्या कर सक, ये अपने चारों तरफ फील्ड जनरेट नहीं कर सकता। जहाँ पे भी आपको electric field निकालनी हो, ये बात आपको याद करनी पड़ेगी, जहाँ पे भी आपको electric field निकालनी हो वहाँ पे आप क्या करोगे, एक क्यू नोट चार्ज को क्या कर दोगे, रख दोगे। अब देखो प्लस क्यू चार्ज है, ये अपने चारों तरफ क्या करता है, फील्ड जनरेट करता है। अब देखो आपने क्या किया, यहाँ पे आपको डायरेक्शन निकालनी है, मान लीजिए आपने इस यहाँ पे क्या किया, क्यू नोट चार्ज रख दिया। ठीक है, ये भी पॉजिटिव चार्ज, ये भी पॉजिटिव चार्ज, ये क्या करेगा आपस में रिपेल करेगा। आपको पता है कि अगर आपके पास सेम सेम चार्ज हो या फिर आप उसको ये भी बोल सकते हो कि आपके पास क्या हो, लाइक चार्ज हो, वो क्या करते हैं, रिपेल करते हैं। तो जो प्लस क्यू चार्ज होता है उसकी जो डायरेक्शन होती है वो क्या होती है, रेडियली आउटवर्ड, मतलब बाहर की तरफ होती है। यहाँ पे आपको अगर डायरेक्शन निकालनी है तो आप यहाँ पे क्या करोगे, plus Q naught, Q naught charge को रख दोगे और ये पॉजिटिव पॉजिटिव चार्ज क्या करेगा, रिपेल करेगा। इसकी डायरेक्शन आप क्या भी बोल सकते हो, रेडियली आउटवर्ड होती है, ठीक है। समझ आई electric field की डायरेक्शन निकाल। अब देखो जो आपका क्यू नोट चार्ज होता है उसकी वैल्यू किसके इक्वल होती है, जीरो के इक्वल होती है। Q naught it does not create any field. जो क्यू नोट जो आपका चार्ज होता है वो अपने चारों तरफ फील्ड जनरेट नहीं कर सकता। क्यों नहीं कर सकता है जो क्यू नोट चार्ज है वो फील्ड जनरेट, क्योंकि जो आपका क्यू नोट चार्ज है वो क्या है आपका वेरी वेरी स्मॉल चार्ज है, ठीक है। Electric field extends till infinity, जो electric field की जो लिमिट होती है वो कहाँ तक जाती है, एक्सटेंड टिल इन्फिनिटी। अब देखो आपको कहाँ पे आप electric field की डायरेक्शन निकालनी है, माइनस क्यू चार्ज के ऊपर। आप क्या करोगे, देखो आपको ये पता है कि every charge, every charge creates an electric field in the space around itself. जो हर एक चार्ज होता है वो अपने चारों तरफ क्या करता है, फील्ड जनरेट करते हैं, ठीक है। हर एक चार्ज अपने चारों तरफ क्या करते हैं, फील्ड जनरेट करता है। अब आपको कहाँ पे डायरेक्शन निकालनी है, माइनस क्यू चार्ज पे। आपको जहाँ पे भी डायरेक्शन निकालनी है आप वहाँ पे क्या कर दोगे, क्यू नोट चार्ज को रख दोगे। ये माइनस का चार्ज, ये प्लस का चार्ज आपस में क्या करेंगे, अट्रैक्ट करेंगे। ये माइनस क्यू चार्ज, ये प्लस क्यू नोट चार्ज, ये भी आपस में क्या करेंगे, अट्रैक्ट। यहाँ पे आपको डायरेक्शन निकालनी है, मान लीजिए आप क्या करोगे, यहाँ पे आप क्या कर दोगे, क्यू नोट चार्ज को रख दोगे। ये माइनस का चार्ज, ये ये प्लस का चार्ज, ये आपस में क्या कर जाएंगे, अट्रैक्ट हो जाएंगे। यहाँ पे आपको डायरेक्शन निकालनी है, ठीक है। माइनस चार्ज है, यहाँ पे आपने क्या किया, क्यू नोट को रख दिया, ये क्या हो गया, माइनस प्लस क्या हो गया, अट्रैक्ट। आपके डिफरेंट चार्ज हो या फिर आप उसको अनलाइक चार्ज भी बोल सकते हो, वो आपस में क्या करते हैं, अट्रैक्ट करते हैं। और जो आपकी माइनस क्यू चार्ज होता है उसकी डायरेक्शन क्या होती है, रेडियली इनवर्ड, ठीक है। और जो आपका प्लस क्यू चार्ज होता है उसकी डायरेक्शन क्या होती है, रेडियली आउटवर्ड, ठीक है। Electric field की डायरेक्शन आपको जहाँ पे भी निकालनी हो, ये वाली बात याद रख लो, जहाँ पे भी आपको electric field की डायरेक्शन निकालनी हो वहाँ पे आप क्या कर दोगे, एक टेस्ट चार्ज को रख दोगे, ठीक है। और टेस्ट चार्ज क्या होता है आपका, क्यू नोट होता है, वो क्या होता है आपका, बहुत ज़्यादा स्मॉल चार्ज होते हैं, ठीक है। इसके बाद आपका टॉपिक आता है intensity of electric field due to a point charge plus Q at a distance R from it, ठीक है। इंटेंसिटी निकालनी है, intensity of electric field at a point, intensity निकालनी है electric field की Due to a point charge plus Q, point charge plus Q पे वहाँ पे डिस्टेंस क्या है, आर। आपने क्या ले लिया, इंटेंसिटी निकालनी है electric field की प्लस क्यू चार्ज की, ठीक है। आपने मान लीजिए कि आपको यहाँ पे क्या निकालनी है, electric field की इंटेंसिटी निकालनी है। आप ये वाली बात याद रख लो कि जहाँ पे भी आपको electric field की इंटेंसिटी निकालनी हो वहाँ पे आप क्या कर लोगे, एक टेस्ट चार्ज रख लोगे, ठीक है। टेस्ट चार्ज क्या होता है आपका, टेस्ट चार्ज होता है क्यू नोट, ठीक है। मैंने आपको पीछे वाले टॉपिक में भी बताया था, ठीक है। क्यू नोट क्या होता है आपका, टेस्ट चार्ज होता है, ठीक है। तो आप क्या करोगे, देखो electric field, देखो पहले electric field कैसे निकालते हैं, उसके बाद करेंगे electric field की इंटेंसिटी। Electric field निकालते हैं कोई भी पॉइंट पी के ऊपर। देखो जहाँ पे भी आपको electric field निकालनी हो वहाँ पे आप क्या कर दोगे, एक टेस्ट चार्ज को रख लोगे, ठीक है। अब देखो आपको ये पता है कि electric field का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है आपका, force on test charge upon test charge, ठीक है। अब आपको फोर्स निकालनी है, प्लस क्यू चार्ज के ऊपर निकालनी है, ठीक है। जहाँ पे भी आपको electric field निकालनी है वहाँ पे आप क्या करोगे, क्यू नोट चार्ज को रख लोगे, ठीक है। तो आपको पता है according to Coulomb's law, Coulomb's law क्या था आपका, force is directly proportional to the charges and force is inversely proportional to the square of the distance. अब देखो electric field at point P पे आपको क्या लगाना है, कूलम्ब्स लॉ लगाना है। देखो K Q one, first charge Q one की जगह आपने क्या पुट कर दिया, प्लस क्यू, और क्यू टू चार्ज की जगह आपने क्या पुट कर दिया, Q naught over R square, ठीक है। जो electric field का फॉर्मूला होता है वो क्या होता है आपका, force on test charge upon में टेस्ट चार्ज। ये क्या आ गया आपका, force on test charge, K Q Q naught over R square upon Q naught. Q naught से क्यू नोट आपका कैंसिल हो जाएगा, electric field निकल आएगी K Q over R square. जो electric field है वो आपकी निकल आई K Q over R square, ठीक है, एट डिस्टेंस आर पे, ठीक है। आप इसको ये भी बोल सकते हो electric field at distance R is equal to K Q over R square, ठीक है। या आप इसको ये भी बोल सकते हो electric field at point P is equal to K Q upon R square. अब देखो आपको क्या निकालनी है, यूनिट निकालनी है, ठीक है। किसकी यूनिट निकालनी है, electric field की यूनिट निकालनी है। आपको electric field पता है क्या होता है, electric field आपका होता है force on test charge upon test charge, ठीक है। फोर्स की जो यूनिट होती है आपको पता है कि क्या होती है, फोर्स की यूनिट होती है आपकी न्यूटन, और जो आपका चार्ज होता है उसकी यूनिट क्या होती है आपकी कूलाम, ठीक है। तो अब देखो आपको electric field की यूनिट यहाँ से निकाल सकते हो, force on test charge, force की यूनिट क्या होती है न्यूटन, और चार्ज की यूनिट क्या होती है आपकी कूलाम। तो यह इसकी यूनिट क्या आ गई, न्यूटन पर कूलाम। जो electric field की डायरेक्शन होती है वो सेम होती है किसकी डायरेक्शन में, फोर्स की direction. Electric field has same direction as force. जो electric field का ये वाला फॉर्मूला होता है force on test charge upon test charge.
ये वाला फॉर्मूला कहाँ पे वैलिड होता है? Valid only on point charge. किसके ऊपर वैलिड होता है ये? पॉइंट चार्ज के ऊपर। अब देखो आपकी जो electric field की इंटेंसिटी किसी भी पॉइंट के ऊपर क्या आई थी, के क्यू ओवर आर स्क्वायर आई थी। तो electric field की इंटेंसिटी ये किसको ओबे कर रहा है? इनवर्स स्क्वायर लॉ को ओबे कर रहा है, ठीक है। तो आप क्या करोगे, देखो इनवर्स स्क्वायर लॉ का आपका जो ग्राफ आता है वो क्या आता है, ऐसे बनता है। ये वाला ग्राफ किस किस के बीच में आया आपका, electric field और डिस्टेंस के बीच में। Electric field is inversely proportional to the one by R square, ठीक है। अब देखो electric field, आप electric field due to charge of its own location, जो electric field की जो डायरेक्शन होती है माइनस क्यू चार्ज में, वो क्या होती है डायरेक्शन, माइनस वाले चार्ज में उसकी डायरेक्शन क्या होती है, रेडियली इनवर्ड। और जो पॉजिटिव चार्ज होता है उसमें जो electric field की डायरेक्शन होती है वो क्या होती है, रेडियली आउटवर्ड। इस इन वाले पॉइंट्स में देख लीजिए।